जिसने ये living room design किया है वो जीनियस है। देखते हैं कैसे। पहले living room में साधारण प्लास्टर पर हल्के रंग का लेटेक्स पेंट था। अगर प्लास्टर में दरारें आ जाएं तो इसे ऐसे रिपेयर करें। मूवेबल टीवी कैबिनेट मत लगाएं, इन्हें साफ करना मुश्किल होता है। इसके बजाय स्टेशनरी स्टोरेज कैबिनेट्स का इस्तेमाल करें। ये टीवी बैकग्राउंड वॉल का काम भी करेंगी और स्पेस को क्लटर फ्री रखेंगी। सफ़ेद पेंटेड कैबिनेट दरवाजे लगाएं ताकि साफ सुथरा लुक मिले। टीवी के लिए एक simple metal shelf top platform रखें जिसके नीचे स्टोरेज क्यूब्स हो। एक डेकोरेटिव फायरप्लेस भी जोड़े ताकि स्पेस बोरिंग न लगे। दाईं तरफ कोई बंद कैबिनेट नहीं लगाएं। खुला पैटर्न बनाएं जिससे घर आते ही मोबाइल फोन और चाबियां आसानी से रख सकें। बैग को भी पास में रखें ताकि सब कुछ आसान और सुलभ हो। बड़ा फिनिश्ड सोफा न खरीदे। ये समय के साथ हेल्थ हैज़र्ड बन जाता है। बच्चों की किताबें और खिलौने हर जगह बिखरे रहते हैं, जिससे गिरने का खतरा रहता है। सोफा को तोड़ने के लिए थोर का हथौड़ा इस्तेमाल करें और हार्डवेयर को मॉडिफाई करें। कई लकड़ी के बॉक्स का इस्तेमाल कर एक बड़ा प्लेटफॉर्म बनाएं जिसमें नीचे स्नैक्स स्टोर करने के लिए ड्रॉअर हो। दो छोटे ड्रॉअर में रोजमर्रा की चीजें और जरूरी दवाइयां रखें। साइडलो कैबिनेट स्टोरेज स्पेस बढ़ाते हैं और बंद होने पर भी साफ सुथरा लुक देते हैं। काउंटरटॉप पर पानी के गिलास और स्नैक्स रखें और एक सॉफ्ट कुशन आरामदायक बैठने के लिए। ऊपर एक डेकोरेटिव कैबिनेट में पत्नी और पति की साहित्यिक किताबें रखें। कैबिनेट दरवाजा बंद करें ताकि धूल न जमे। इसके बगल में बच्चों के खिलौने सजाएं ताकि बचपन की यादें ताज़ा रहें। ये अरेंजमेंट स्पेस का माहौल बेहतर बनाता है और कपल को चा-चा डांस करने का मौका देता है, जिससे माहौल खुशहाल और स्पेशियस लगता है। इस सोफा के साथ बीच में कॉफी टेबल की जरूरत नहीं, जिससे एकता का एहसास होता है। तो देखिए, ये living room design कैसे आपके घर को खूबसूरत और सिस्टमैटिक बनाता है। अब living room भी बनेगा सबका फेवरेट।